नमस्कार, CityPost Live में आपका स्वागत है मैं हूँ अनुराग, केंद्रिय मंत्री रवी संकर प्रसाद ने कल नई गाइडलाइन जारी की अपने डिपार्टमेंट की आइटी डिपार्टमेंट के वो मंत्री है और उन्होंने टेलीकॉम डिपार्टमेंट जिनका वो जिम्मा भी है तो टेलीकॉम डिपार्टमेंट में नई गाइडलाइन जारी की और कहा कि अब देश के अंदर जो है क्रांती आने वाली है भारत में BPO Industries उन्होंने बताया कि 2.8 लाग कडोर है लेकिन इस बात की संभावना है कि 2025 तक 3.9 लाग कडोर हो जाएगी यानि भारत में जो विदेशी पुझी निवेस है और विदेशी कमपनिया वो निवेस करने को उत्सुख है और उन्होंने कहा है कि भारत उसका बड़ा हब बनने जा रहा है तो खर सरकार की ये बात हुई किन्द सरकार ने ये जारी किया एक नई गाइडलाइन जो IT डिपार्टमेंट है रवी संकर परसाथ जो बिहार के पटना के सांसत भी है पटना साहिब के तो उन्होंने ये जो गाइडलाइन जारी किया और कहा कि देश में अब जो है निवेस को रास नहीं आ रही है जी आम आप बात कर रहे हैं फिर से एक बार जीतनाम मांजी की जीतनाम मांजी के फिर सुने एक बार निकले हैं जिस तरह से उन्होंने आरके रभी संकर परसाद को उन्होंने घेरा है तो कहा जा सकता है कि मांजी जो है फिर से एक बार फॉर्म में आ ग आउट्सोर्सिंग का हव बनाएए हम इसका स्वागत करेंगे हम यानि हंदुस्तानी अवामवर्चा जो मांजी की पाटी है वह उसका स्वागत करेंगी पर प्राइबेट सेक्टर और आउट्सोर्सिंग में आरच्छन नहीं होने से देश के अनुसुची जाती जन जाती आरक्षन की बात वो करते रहे है मांजी फिर एक बार उन्हों ने ये बात उठा दी है ये मांग उठा दी है और आगे वो लिख रहे हैं इसलिए आगरह है कि आउट्सोर्सिंग से भी आरक्षंग का प्रावधाम सुनिशित करवाईए तो मांजी का जो सब्द है वो कड़े हैं रभी संकर परसाद के बारे में जो कर रहे हैं कि आप देश को बेशक आउट्सोर्सिंग का हब बनाई है जिस तर्द से रभी संकर परसाद ने कल जो लाई जारी किये टेलकॉम सेक्टर और कहा कि देश में इससे निवेस बढ़ेगा आउट्सोर्सिंग का हब बन जाएगा इंडिया तो मांजी को ये बात रास नहीं आ रही है क्योंकि आब वो कह रहे हैं कि आउट्सोर्सिंग में आरक्षं प्राइवेट सेक्टर और ही मांग करते रहे हैं कि निजी सेक्टर में आरक्षन होना चाहिए इसकी वकालत मांजी पहले से भी करते रहे हैं और अब जब केंद्र सरकार ने जब नई गाइडलाइन जारी की है और बिहार के ही मंतरी हैं बिहार कोटे से ही मोधी सरकार में मंतरी हैं रवी संकर पर साथ उन्होंने ही गाइड लाइन जारी की तो इस पर सवाल खड़े कर दिये जीतर नाम मांजी ने और आरक्चल की लगे हाथ उन्होंने मांग कर दी है तो मांजी एक बार फिर अपने तेवर दिखा रहे हैं और खासकर बीजेपी के खिलाब जिस तरह से खुल को वो बयान बाजी करते थे एक बार फिर सामने आ गए हैं और मोधी सरकार के मंतरी को ही आड़े हांतों ले लिया है बने रहे हैं City Post Live के साथ तमाम खबरे आपको हम दिखाते रहेंगे फिलाल के लिए इतना ही धन्यवाद